हेलो नमस्ते गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel GK by Trick 99 में। दोस्तों जैसा कि railway ALP भर्ती आ चुकी है और हम लोग कोशिश कर रहे थे कि भर्ती बढ़े, लेकिन किसी भी कारण से भर्ती अभी तक नहीं बढ़ी है। फिर भी हम आस रख, रखना होगा हमें कि भर्ती बढ़ेगी, ज़रूर बढ़ेगी। और उससे पहले हम चर्चा कर लेते हैं, मेरा आवाज़ से आपको लगता होगा कि वीडियो में क्यों नहीं बना रहा था, तो चलिए हम डायरेक्टली डिस्कस करते हैं कि railway ALP भर्ती 2024 में जो आई है, इस RRB में आ, कितने फॉर्म डाले गए अभी तक, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट अभी तक इसलिए रुके थे ताकि फॉर्म भर बढ़ेगा, हर RRB में हर जोन में बढ़ेगा, तो उस हिसाब से फिर बढ़ेंगे कहाँ पे, जहाँ पे कहाँ कहीं पे ज़्यादा वैकेंसी होने की संभावना थी और कहीं पे कम वैकेंसी है, तो उस हिसाब से बढ़ेंगे। ऐसा ना हो, बहुत सारे स्टूडेंट कन्फ्यूजन में था कि ऐसा ना हो कि फॉर्म बाद में बढ़ जाए, हम कहीं गलत जगह से भर दें और हमारा ये साल भी बेकार चला जाए। तो इसी की सोच को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट अभी तक बैठे थे। लेकिन अब क्या हुआ, धीरे धीरे जैसे वैकेंसी की कैलेंडर आ गई है, बहुत सारे स्टूडेंट अब भरना फॉर्म स्टार्ट कर दिए हैं। आज शाम तक के Data के अनुसार मैंने इकट्ठा करा है कि अब तक किस RRB में कितने फॉर्म डाले गए हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते रहते हैं कि किस RRB में फॉर्म डाले। और सबसे बड़ी गलती जो हो रही है वो भी गलती हम बताएंगे आपको कहाँ पे क्या गलती कर रहे हो आप लोग। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं वैकेंसी कितनी है अभी तक के हिसाब से, आगे बढ़ेगी ना बढ़ेगी उस वो अलग बात है, मुद्दे हैं। और रही बात प्रोटेस्ट की, तो बहुत सारे लोग जो हमारे साथ थे वो जानते थे, और बीच में मेरे साथ तो बहुत दिक्कत हो गई थी। और ये बताऊँ कि कुछ दिन हमें कारागार में रहना पड़ गया था, क्योंकि मैंने अपने कई स्टूडेंट के साथ जो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है वहाँ पे हम लोगों ने सब संवैधानिक पूर्वक ही हम लोग स्टार्ट किए थे, लेकिन फिर भी आ, कुछ असंवैधानिक लोगों के कारण ये कुछ भी ऐसा घटा था जिसके कारण से हम लोगों को, हम लोगों के ऊपर खास करके आगे मैं, आ, मैं था, तो वीडियो हो सकता है यूट्यूब पे बहुत सारी जगह वीडियो है मेरा, देख सकते हो आप। तो इसलिए मेरा चैनल ऑपरेट नहीं हो पा रहा था, हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। अब हम आ चुके हैं, सही सलामत है आप लोगों की दुआ से, और आगे हम हमेशा लड़ते रहेंगे, कोशिश करते रहेंगे ताकि आप लोग हमेशा आगे बढ़ते रहो, आपके अधिकार के साथ हनन ना हो। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि वैकेंसी कहाँ पे कितना है। आप लोगों ने देख लिया कि टोटल वैकेंसी कितनी है, छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी, यानी कि छप्पन सौ छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी है टोटल, पाँच हज़ार छः सौ छियानवे। और अहमदाबाद में कितनी है वो आपने देख लिया, यू आर का कितना है, ई एस सी का कितना है, एस टी का कितना, O B C, E W S total कितनी है, दो सौ अड़तीस है। अब अजमेर में टोटल दो सौ अट्ठाईस अपने कैटेगरी में आप देख सकते हो, आप सबने देख ही रखा होगा। बेंगलोर में बेंगलोर में कितना है, भोपाल में कितना, भुवनेश्वर में कितना है, बिलासपुर में कितना है, चंडीगढ़ में, चेन्नई में, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, श्रीनगर, कोलकाता हो, या फिर हम बात कर ले मालदा की बात कर ले, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, प्रयागराज, रांची, सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी, तिरुवनंतपुरम, यानी इन सभी वैकेंसी कितने टोटल मिला करके आप वैकेंसी देख लो। सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है आप देख सकते हो, आपको दिख रहा है सिकंदराबाद दिख रहा है पाँच सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ समथिंग आपको बिलासपुर में दी जाएगी।
ग्यारह सौ बिरानवे आपको बिलासपुर में दिख जाएगी। प्लस में दो जोन है, एक सी आर है, एस ई सी आर है, यानी कि स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट का यहाँ भी कंफ्यूजन है क्या दोनों का कटअप एक साथ बने कि अलग अलग। तो भाई साहब मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट श्योर मैं बता रहा हूँ कि दोनों का कटअप अलग बनेगा। तो इसीलिए आप जो प्रेफरेंस डालोगे तो सोच समझ के डालना, क्योंकि फर्स्ट प्रेफरेंस जो रहेगा उसी हिसाब से आपका आगे की जो कंटिन्यू रखी जाएगी वो डिसाइड किया जाएगा। इसलिए सोच समझ के डालना, वैकेंसी ज़्यादा है उस हिसाब से डालना है। और बहुत सारे स्टूडेंट गलती कहाँ करते हैं आ, वो भी हम बता ही देते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट देख रहे हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी है तो बहुत सारे स्टूडेंट अप्लाई यहाँ कर देते हैं, तो भाई साहब कंपटीशन बढ़ जाती है। क्योंकि आपने देखा होगा कि हर बार चेन्नई डालने से ही ज़रूरी नहीं है कि चेन्नई में आपकी कटअप सबसे कम जाएगी तो आप वहीं से क्वालिफाई कर जाओगे। बहुत सारे ऐसे जोन है इसके एवरेज में, एवरेज में तीन कैटेगरी आती है, एक लो आती है, मैंने पहले ही बताया था, एक लो आती है, मिडिल आती है, एक हाई हाई कटअप वाली रेंज में आती है। तो आप लो कट ऑफ रेंज से हट करके मिडिल में चूज़ करोगे तो आप हमेशा सेफ रहोगे। ये यहाँ पे वो लोग बढ़ते हैं जो सेफ रहना चाहते हैं। एक हाई कट ऑफ वाली रेंज है तो जो खूब मेहनत कर किए कर आ, मतलब कर कर रखे हैं वो हाई कट ऑफ वाली जोन कहीं से बढ़ना चाहेंगे वो निकाल ही लेंगे। और लो कट ऑफ में है कि तैयारी उतनी अच्छी नहीं, फिर भी हम लोग चाहेंगे कि इस कैटेगरी में जा करके मेरा सिलेक्शन हो जाए। तो कुछ इस कैटेगरी के लोग होते हैं, स्टूडेंट होते हैं। लेकिन फिर भी सब मैं आपको बता दूँ कि इस कैटेगरी वाले लोग भी मीडियम में नहीं जाना चाहते, डायरेक्ट देखेंगे जहाँ पे हाई सीट है वहाँ पे जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ये गलती हो रही है, आप सोच समझ के भरो। यदि अभी तक फॉर्म नहीं भरे हो थोड़ा सोच समझ के एवरेज में भरना। उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि किस किस जगह पे किस जोन में सबसे ज़्यादा फॉर्म डालेंगे। तो हम बात कर लेते हैं, आप सबसे पहले हम बात कर लेंगे अहमदाबाद की। देखिए अहमदाबाद से यदि स्टार्ट करते हैं तो अहमदाबाद आपका यहाँ पे टोटल सीट आप लोगों के सामने है। टोटल सीट कितना है, दो सौ अड़तीस। ये दो सौ अड़तीस टोटल सीट है अहमदाबाद में। और बताए फॉर्म कितना फिल हुआ है तो दो सौ अड़तीस। कंपटीशन तो टफ रहने वाले सबको पता है। यहाँ पे लगभग नौ यानी कि फोर्टी सॉरी यहाँ पे लगभग अड़तालीस हज़ार के आसपास फॉर्म आज शाम तक डाले गए हैं। अड़तालीस हज़ार फॉर्म आज शाम तक यहाँ पे भरे जा चुके हैं। अड़तालीस हज़ार एक अभी बढ़ता ही होगा फॉर्म, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टूडेंट भरते होंगे, तो जरूरी नहीं है कि एक एक्यूरेट हंड्रेड परसेंट अड़तालीस हज़ार, हाँ अड़तालीस हज़ार से उनचास हज़ार हो सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगा अभी भी। यानी दो सौ अड़तीस वैकेंसी के लिए अड़तालीस हज़ार कंपटीशन यहाँ से भी आप देख सकते हो। उसके बाद बात कर आ, कर ली जाए ये अजमेर की है। जहाँ तक हम अजमेर की यदि बात करें तो अजमेर में अभी भी नब्बे हज़ार के आसपास फॉर्म भरे जा चुके हैं, लगभग नब्बे हज़ार अजमेर में भरे जा चुके हैं। यदि बात कर ले भोपाल की, तो भोपाल में आपको देखो देखोगे तो लगभग में पैंसठ हज़ार फॉर्म भरे जा चुके हैं। अभी जो Data निकल के आई वो Data भी आपको दिखा देंगे क्लास में। तो भोपाल में पैंसठ हज़ार है। भुवनेश्वर की बात करें तो भुवनेश्वर में भी इसी तरह है। भुवनेश्वर में भी आप देख सकते हो लगभग तेईस से चौबीस हज़ार के आसपास में भुवनेश्वर में भी वैकेंसी दो सौ अस्सी है, तेईस हज़ार के आसपास में भुवनेश्वर में अभी तक फॉर्म भरा डाला गया है। भुवनेश्वर तेईस हज़ार। मैं शुरुआत से बोल देता हूँ कि आप अपने हिसाब से मिला लेना, मैं आपको बता रहा हूँ।
सुन लीजिए आप। जैसे कि पटना की बात करें, बिहार में रेलवे को लेकर के आंदोलन चला था, तो अभी तक पटना में ज़्यादा फॉर्म नहीं डले हैं। पटना में केवल ही केवल लगभग आपको पाँच हज़ार फॉर्म डाले गए थे वैकेंसी आज के बाद में, ठीक है। अब ये डेटा सॉरी पचास के आसपास डाले गए थे। अब ये डेटा आपको आगे इंक्रीज़ दिखेगा आज के बाद, क्योंकि आज बहुत सारे स्टूडेंट अपना डॉक्यूमेंट, कुछ वीसा, किसी का डब्ल्यू बी ओ बी सी, किसी का ई डब्ल्यू एस, ये डॉक्यूमेंट नहीं बनाते, इसके कारण से ये लोग नहीं बढ़े थे। और कुछ भी लोग ऐसे थे जिनको लग रहा था कि वैकेंसी बढ़ेगी तो हम भी नहीं बढ़ेंगे। तो अब से बढ़ना स्टार्ट हुआ है और ये बढ़ता ही जा रहा है। तो आप एवरेज मिला के चल सकते हो, ये पचास हज़ार प्लस ही स्टूडेंट बढ़ रहे हैं। हम चेन्नई की बात करें तो चेन्नई जहाँ जहाँ हम आप बता देते हैं मैक्सिमम लोग जो फोकस करते हैं, चेन्नई में लगभग आपको मिल जाएगी पैंतालीस हज़ार के आसपास, रांची में सत्तर हज़ार है, अब नोट कर सकते हो। मालदा में सैंतालीस हज़ार है, अजमेर में नब्बे हज़ार मैंने पहले ही बता दिया था। इलाहाबाद की बात करें तो यहाँ पे लगभग अस्सी हज़ार के आसपास फॉर्म डाले जा चुके हैं, अस्सी हज़ार इलाहाबाद में डाले जा चुके हैं, अस्सी हज़ार इलाहाबाद में डाले जा चुके हैं। और सबसे बड़ी बात कोलकाता में, कोलकाता के डाटा अभी हमारे पास नहीं आई है, कोलकाता हम बताएंगे आपको। बेंगलुरु में लगभग अड़तालीस अड़तीस हज़ार के आसपास, बेंगलुरु में लगभग में अड़तीस हज़ार के आसपास में बेंगलुरु में फॉर्म डाले जा चुके हैं। और मुंबई की बात कर ले तो यहाँ पे लगभग में एक लाख फॉर्म डाले जा चुके हैं, मुंबई में एक लाख फॉर्म डाले जा चुके हैं। सिकंदराबाद की बात कर ले, सिकंदराबाद में अभी तक लगभग यहाँ पे भी एक लाख अंठानवे हज़ार समथिंग था वो, तो अभी तक एक लाख के आसपास आप मान के चलते हो, एक लाख के सिकंदराबाद में हो गया। रही बात अब ये सब छोटे मोटे जोन है जहाँ पे लगभग पचास हज़ार के आसपास ही फॉर्म डाले जा चुके हैं। तो सबसे बड़ी सबसे बड़ी फोकस हो रही है बिलासपुर पे हो रही है, जहाँ पे लग तकरीबन यहाँ पे ग्यारह सौ बानवे प्लस में एक सौ चौबीस वैकेंसी है। तो आप मान के चल सकते हो बारह सौ बीस छब्बीस बाईस जो भी हुआ, सोलह बारह सौ सोलह वैकेंसी के आसपास में ये बारह सौ तेरह सौ सोलह वैकेंसी ये यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये वैकेंसी इस पर ज़्यादातर मैक्सिमम लोगों का फोकस है। और यहाँ पे लेके चलोगे तो अभी तक बिलासपुर में सबसे ज़्यादा फॉर्म डाले गए हैं। और जो डाटा हमें मिला था अकॉर्डिंग टू रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके हिसाब से यहाँ पे एक लाख साठ हज़ार छः सौ समथिंग छः सौ अठहत्तर ऐसा कुछ फॉर्म डाला गया था। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसा कहना है कि यहाँ पे चार लाख के आसपास फॉर्म, लेकिन चार लाख को अभी तक नहीं गया है, हो सकता है कल परसों चले जाए। तो यहाँ पे एक लाख दस हज़ार छः सौ अठहत्तर फॉर्म तब तक था, शाम पाँच बजे का डाटा बता रहा हूँ मैं आपको। तो ये भरा जा चुका है, यानी कि एक लाख साठ हज़ार छः सौ अठहत्तर फॉर्म भर, सबसे ज़्यादा फॉर्म यहीं डाले गए हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वैकेंसी ज़्यादा है तो फॉर्म भी डाले यहीं पे यहीं पे डाला जाएगा और कंपटीशन कमने वाली नहीं है, इससे ज़्यादा और भी कंपटीशन बढ़ जाती है। इसलिए सोच समझ के डालो, थोड़ा टाइम है, कोई दिक्कत नहीं, अब आराम से देख लो, उस हिसाब से एनालिसिस कर लो कहाँ पे कंपटीशन क्या रहने वाली है। अब प्रीवियस कटअप पे मत जाओ आप कि कितना रहने वाला है, क्योंकि कटअप हर साल चेंज होता है, आपको भी पता है, हर जगह की चेंज, हर आर की चेंज होती है।
तो ये डेटा आपको दिखने को मिलेगा। हम एक सप्ताह में यानी कि तीन तीन दिन पर आपको हम लेके आएंगे वीडियो इस डेटा के आधार पर कब तक कहाँ कितना फॉर्म डाला गया है। एग्जैक्ट डेटा ऑफिशियली तो नहीं होता, लेकिन आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर होती है उस हिसाब से, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर हमें नहीं मिल पाता है, तो किसी कारणवश टेलीग्राम पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर हम जिससे मांगते हैं या खुद हम किसी का फॉल्स एक दो फॉर्म भी अप्लाई करते हैं ताकि हमें पता चल सके रजिस्ट्रेशन नंबर क्या रहने वाला, क्या हो, हो रहा है अभी तक। तो मिला जुला के चले तो आपने देख लिया लगभग में कितना फॉर्म आपको यहाँ पे लगभग 9 से 10 लाख के आसपास फॉर्म भरे जा चुके हैं। 9 से 10 लाख फॉर्म एवरेज बता रहा हूँ, एक इतना भरे जा चुके हैं। एटलीस्ट ये फॉर्म भरे जा चुके हैं 9 से 10 लाख। कितनी पोस्ट है? 5696, यानी 5696 पोस्ट है और 9 से 10 लाख फॉर्म भरे जा चुके हैं। ये देख आंकड़ा देख करके हमारे अश्विनी वैष्णव जी को थोड़ा दिमाग पे जोर देनी चाहिए थी कि बेरोजगारी कितनी है, वैकेंसी किस कितनी की रिक्वायरमेंट है और है कितना दिया है, तो उन्हें शर्म आनी चाहिए, चाहे जो भी हो, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे हो या मेंबर कोई भी हो, इनके बोर्ड के मेंबर कोई भी हो, तो उनको नहीं चाहिए। और जो भी टीचर आंदोलन देकर के पीछे हट गए उनसे भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, सर आप स्टूडेंट के हित में सोचिए, इतना फॉर्म अप्लाई हो रहा है, थोड़ा सा हेल्प करिए स्टूडेंट का। वैकेंसी दो साल का ज़्यादा भी आ जाए कोई दिक्कत नहीं, एज रिलैक्सेशन देने से क्या होगा, और कंपटीशन बढ़ गया है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो की रखते हैं, आशा करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। और जो भी नए सब्सक्राइबर हो, जो भी नए व्यूअर हो, इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किए हो तो इसको सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो, कुछ भी हो, एनालिसिस हो, आपको सबसे पहले दिया जाएगा। और ज़रूरी नहीं है कि सबसे पहले हम वीडियो लेके ही आएंगे, आपको एक्चुअल जो फैक्ट होती है या ऑफिशियल होने वाली है वही जो आपके हित में है वही लेके हम आते हैं। आप समझ के चलिए कि आपका जो फॉर्म अप्लाई होगा वो लगभग में पचपन लाख के आसपास, पचपन से साठ लाख के बीच में अप्लाई होने वाला है। पचपन से साठ लाख के बीच में अप्लाई फॉर्म होने वाला है, क्योंकि पिछली बार लगभग में अड़तालीस से उनचास लाख के फॉर्म आसपास फॉर्म भरा गया था। उस वैकेंसी साठ हज़ार समथिंग, सड़सठ हज़ार आसपास थी शायद, सड़सठ हज़ार या चौंसठ हज़ार कुछ ऐसा ही वैकेंसी थी पिछली बार, याद नहीं है, अब देख लेना। उसके लिए लगभग पचास लाख के आसपास फॉर्म ये आया था। एएलपी कैटेगरी के लिए एएलपी टेक्नीशियन में देख लेना आप उस हिसाब से। तो और अब रह, रही बात रिजल्ट की, तो वो बाद में बताएंगे कितने परसेंट देना है, पंद्रह परसेंट देना है कि बीस गुना रिजल्ट देना है, कितने बीस, बीस गुना या पंद्रह गुना देना है, ठीक है। तो वो हम बाद में बात डिस्कस करेंगे। तब तक इस वीडियो को हम यही रखते हैं, आशा करते हैं कुछ समझ में आया होगा। और ये हर वीडियो एक ऑफिशियली डेटा बेस्ड ही रहने वाली है, इसीलिए इस चैनल पर आप नहीं हो तो इसको सब्सक्राइब कर लिए। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।